Hello student, कैसे हैं आप लोग? आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर वन का टॉपिक नंबर है जी वन पॉइंट सेवन। ठीक है, ये क्या है? ये है जी assessment of total uncertainty in final results. ये जी हमारा मेन टॉपिक है। इसके ना पांच सब टॉपिक्स हैं, वो भी देखेंगे। अब ये है क्या, ज़रा पहले समझ लेते हैं। देखें, मैं गया बाज़ार या मैं कोई experiment कर रहा हूँ, उसके अंदर मैंने लेंथ भी मेजर करनी है, मैंने मैस भी मेजर करना है, मैंने ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन भी मेजर करनी है, मैंने फोर्स भी मेजर करनी है। अब मुझे पता है कि दुनिया में मैं कोई भी मेजरमेंट कर लूँ भाई, वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होती। और जब भी मैं किसी डिवाइस से मेजरमेंट करता हूँ, let's suppose length बड़ी आसान है तो लेंथ का पॉइंट हम ज़हन में रखते हैं। आप कहते हैं सर आपने ना मेजरमेंट कर लेनी है, let's suppose आप कह देते हैं सर मीटर रोड से, ठीक है, लैब में मौजूद है या आपके पास जो भी डिवाइस है या मिस्त्री है आपके पास, वो मीटर रोड से मेजरमेंट कर आपको सर आपको सर, सर उसमें ना sir zero point one sorry zero point one centimetre का ना उसमें एरर आना आना है। मैंने कहा वो क्यों? उसने कहा सर इसको हमने पढ़ा था absolute uncertainty also called least count of that instrument. अच्छा, मैंने कहा ये तो मिनिमम एरर होगा। उसने कहा जी सर होगा। तो इसका मतलब है जो इसको इस्तेमाल करने से चीज़ बनी उसके अंदर भी एरर होगा, क्योंकि इस वैल्यू में एरर है। जब मैं मैस को मेजर करूंगा तो मैस का मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट कहता है सर मैं zero point zero one K G का एरर दूंगा, वो मेरी मजबूरी है, मेरी एब्सोल्यूट uncertainty, मेरा लीस्ट काउंट है सर, मैं मजबूर हूँ। मैंने कहा कितना है? वो कहता है सर मेरा है जी zero point zero one K G. ठीक है, यानी कि ये जो डिवाइस है जिससे मैं क्या मेजर कर रहा हूँ मैस, तो ये उसकी है। तो उसने कहा सर अब होगा क्या कि इनके इनको इनका जो मलगम होगा, यानी कि इनका जो मिक्सचर है, इनसे बनने वाला experiment में जो हमारे पास रिजल्ट आना है, जिसे हम बोलते हैं जी final result, तो आपके ख्याल में क्या वो रिजल्ट हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होगा? अब वो सर कभी भी नहीं होगा ना, कभी भी नहीं, वैसे भी नहीं हो सकता, मेजरमेंट वैसे भी नहीं हो सकता, तो ये भी नहीं होगा। तो तो अब कितना एरर होगा उसमें, कितने परसेंट सही होगा, कितने परसेंट गलत होगा, ये भी तो चेक करना है। अब इसके लिए हम एक बेसिक रूल्स हैं उनको देखते हुए हम चेक करते हैं, जिसको बोलते हैं हम असेसमेंट ऑफ टोटल uncertainty, जो सब का सम, इसका इसका अगर कोई और फैक्टर है उसका, उन सब के सम का जो टोटल uncertainty बनती है वो final result में कितनी बनती है, वो ज़रा हम चेक करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास है in case of addition and subtraction, इसको मैं नाम दे देते हैं एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन।
यानी कि अगर आप कुछ क्वांटिटीज़ को प्लस या माइनस माइनस कर रहे हो, हमें ये पता है कि सेम क्वांटिटीज़ ऐड हो सकती हैं और सेम ही सब्सट्रैक्ट हो सकती हैं, तो इसके लिए हम let's suppose length ले लेते हैं। उसने बुक ने एग्जांपल दी है, बुक ने I think कहा है, एक सेकेंड, बुक ने कहा है कि हमारे पास ना दो वैल्यूज़ हैं, एक वैल्यू है टेन पॉइंट फाइव और एक वैल्यू है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट एट, ठीक है। यानी कि एक लेंथ हमारे पास है जिसको बुक ने नाम दिया x ten point one plus minus the least count. मैंने कहा ये कि उसने कहा सर ये मजबूरी है, ये वैल्यू मेजर किया लेकिन ये मजबूरी है, ये लिखना पड़ेगा। अच्छा मैंने कहा चल दूसरी बता। उसने कहा सर सेकंड है जी twenty six point eight, twenty six point eight plus minus zero point one centimetre. उन्होंने कहा सर ये दोनों लेंथ हमने एक ही डिवाइस यानी कि मीटर रोड से मेजर की है, तो अब आपने बताना है कि इनकी final uncertainty कितनी होगी। मैंने कहा उसके लिए, उसने कहा सर आप चेक करें कितनी बनती है। तो मैंने कहा अगर आप कहते हो सर इन दोनों को ऐड कर दें तो x होगा, या डेल्टा x कह लेते हैं, x two minus x one, ये सब्सट्रैक्ट कर दें, और अगर माइनस करें यानी कि ऐड करें तो ये होगा ये। तो उसने कहा सर इनका रिजल्ट क्या बनेगा। मैंने कहा अगर सब्सट्रैक्ट करूँगा तो रिजल्ट बनेगा ट्वेंटी सिक्स में से आप टेन को निकाल दें तो सिक्सटीन पॉइंट थ्री बनेगा। उसने कहा जी सर। अच्छा उसने कहा सर ये रिजल्ट एक्यूरेट होगा। मैंने कहा नहीं यार, आपके इधर भी एरर था इधर भी, तो इसके अंदर भी एरर होगा। उसने कहा कितना? मैंने कहा इन दोनों एरर का सम होगा। उसने कहा सर ये जो सम वाली कहानी है ना ये ज़रा समझाएं, इसका रिजल्ट जो होगा वो सेंटीमीटर। और उसने कहा सर ये अगर आप इन दोनों को ऐड कर दें तो कितना बनेगा, थर्टी सिक्स और थर्टी सेवन पॉइंट टू बन जाएगा। उसने कहा सर जब आपने सब्सट्रैक्ट किया तो आंसर तो ये बना, ये तो मैथ है, लेकिन सर ये अनसर्टेनिटीज़ क्यों ऐड हुई, और जब आपने इन दोनों को ऐड किया तब भी अनसर्टेनिटीज़ ऐड होगी। उसने कहा क्यों? उसने कहा सर देखो uncertainty है एरर, अगर वो उधर है तो उसका भी उतना हक है जितना इस एरर का हक है, दोनों को बराबर हक देने के लिए दोनों को सम अप कर दिया हमने। सिंपल वर्डिंग में आप समझ लो इसे कि आप अनसर्टेनिटीज़ को कभी सब्सट्रैक्ट नहीं करोगे, अनसर्टेनिटीज़ हमेशा ही जमा होंगी in case of addition and subtraction, यानी कि उनकी वैल्यूज़ जो कि लीस्ट काउंट होंगे हमारे पास, तो वो हमेशा उसके अंदर क्या हो जाएंगे, लीस्ट काउंट है तो वो अगर वैसे हमारे पास uncertainty जो हमारे पास होती है एब्सोल्यूट uncertainty जिसे हम बोलते हैं, ये हमेशा क्या होंगी, एड अप होंगी। तो इसका मतलब है इसका आंसर ये बनेगा। अब इसका मतलब क्या है, इसको ज़रा एक्सप्लोर करो, इसको ओपन करो, तो इसको मैं बोलूँगा, मैं कहूँगा सिक्सटीन पॉइंट थ्री में से आप ज़ीरो पॉइंट टू माइनस कर दो और सिक्सटीन पॉइंट थ्री में ज़ीरो पॉइंट टू ऐड कर दो। उसने कहा क्यों जी, क्या होगा, टू माइनस करूँगा तो सिक्सटीन पॉइंट वन और अगर ऐड करूँगा तो सिक्सटीन पॉइंट ये हो जाएगा जी फाइव। असल में जो इस एक्स डेल्टा एक्स की जो असल में वैल्यू है ना, वो वैल्यू सिक्सटीन पॉइंट थ्री नहीं है, उसका सर जीरो पॉइंट टू का एरर है, it mean यानी कि एब्सोल्यूट uncertainty लीस्ट काउंट है, वो एरर की सेंस हम क्या लेते हैं। तो इसका आंसर सिक्सटीन पॉइंट वन से लेके सिक्सटीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के दरमियान में कुछ भी हो सकता है, लेकिन कम से कम कितना हो सकता है, इतना, मैक्सिमम इतना। याद करो uncertainty में पढ़ाया था कि जो uncertainty है वो कम से कम जो होगी वो इतनी होगी, ये वो चीज़ आ गई, ठीक है। अब हम नेक्स्ट इसका पार्ट बी करते हैं, इसको भी हटा दें। अच्छा जी, पार्ट बी है जी हमारे पास डिवीजन एंड मल्टीप्लिकेशन, ठीक है, यानी कि अगर डिवीजन हो रही है या मल्टीप्लिकेशन, वो हमें पता है। उसने कहा सर डिवीजन मल्टीप्लिकेशन ये डिफरेंट क्वांटिटीज़ में हो जाती है, नई क्वांटिटी बन जाती है। तो बुक ने ना इधर ओहम लॉ को दिया, मैं एक सेकंड बुक की वैल्यू को देख लूँ तो। अच्छा, अब इसके अंदर क्या रूल है, इसके अंदर ये रूल है बुक ने कहा कि अगर आपके पास दो क्वांटिटीज़ हैं, लेट फर्स्ट क्वांटिटी का नाम हम रख लेते हैं जी ए एंड सेकंड का रख लेते हैं जी बी। तो उसने कहा जाहिर सी बात है सर इनके लिए काउंट होंगे, मैंने कहा होंगे। तो उसने कहा सर ये ऐड तो हो नहीं सकती, तो यानी कि अगर आप इनको वही स्टेप लगाओगे इसके लिए काउंट इसके लिए काउंट में ऐड कर दो तो हो नहीं सकता ना, क्योंकि दो डिफरेंट क्वांटिटीज़ तो ऐड तो हो नहीं सकते। फिर उसने कहा सर हाँ ये हो सकता है कि इनकी एक नई किस्म की हमने uncertainty पढ़ी थी, एक का नाम पढ़ा था एब्सोल्यूट, दूसरी कौन सी पढ़ी थी परसेंटेज uncertainty. उसने कहा इसकी और परसेंटेज uncertainty इसकी, यानी कि ए और बी इन दोनों का सम होगा, यानी कि अगर वैल्यूज़ ऊपर मल्टीप्लाई या डिवाइड होंगी तो उनकी परसेंटेज अनसर्टेनिटीज़ हमेशा ऐड होंगी, जो कि final result के अंदर जाकर आंसर देंगी। चेक करते हैं, एग्जांपल समझते हैं जो कि बुक ने दी हुई है, फिर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। बुक ने कहा हमारे पास जी हमने एक वोल्ट मीटर लिया, उससे जो रीडिंग ली वो ली है बुक ने फाइव पॉइंट टू। अच्छा, और उसने कहा सर इसके अंदर ज़ीरो पॉइंट वन वोल्ट का घपला है। मैंने कहा यानी कि ये है कि ज़ीरो पॉइंट वन वोल्ट क्या है? उसने कहा सर ये उसका लीस्ट काउंट होगा, जाहिर सी बात है एब्सोल्यूट uncertainty, ठीक है, या इसको आप इधर कह लो लीस्ट काउंट, ठीक है। और करंट भी मेजर किया, करंट कितना मेजर किया zero point eight four plus minus zero point zero five ampere. मैंने कहा ये, उसने कहा सर ये इसका एब्सोल्यूट uncertainty, यहाँ दूसरा नाम इसका लीस्ट काउंट। अच्छा, उसने कहा सर हमने ना रेजिस्टेंस फाइंड करनी है। मैंने कहा अच्छा वो रेजिस्टेंस ओम लॉ वाली, उसने कहा जी सर। मैंने कहा भी कर देते हैं। उसने कहा सर कर दें। तो मुझे पता था V is equal to होता है I R, and R will be V over I. What is V? V is five point two and what is I? zero point eight four. The answer will be C, uh, answer will be six point one nine. six point one nine. उन्होंने कहा सर ये आंसर है। मैंने बच्चा कहता है सर ये आंसर ठीक है। मैंने कहा यार अगर तो हम जस्ट आइडियली लें, अगर आपने कोई मैथमेटिक्स से एक्सपेरिमेंट नहीं करना तो उसके लिहाज से तो ये आंसर बड़ा बेहतरीन आया, लेकिन वो कहता है सर अगर मैथमेटिक्स करना है और मुझे काफ़ी हद तक करेक्ट आंसर चाहिए तो मैंने कहा यार फिर आपको इनके ये वाले रोले ख़त्म करने पड़ेंगे जो इनके अंदर घपले हुए। उसने कहा सर वो कैसे? उसने कहा सर एक रूल है डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन का अनसर्टेनिटीज़ में, कि अनसर्टेनिटीज़ इनकी परसेंटेज वाली वैल्यू को ऐड कर देंगे। उसने कहा सर जो पिछला रूल था कि हम इन दोनों को ऐड कर दें। मैंने कहा यार तू देख तो ले कि ये वोल्टेज है, ये अम्पेयर है, ये दोनों सम हो सकते हैं? उसने कहा नहीं सर, यानी कि चीनी में पाँच पाँच किलो चीनी में पाँच मीटर लेंथ ऐड हो सकती है, ये तो बेवकूफ़ों वाली बात हुई ना। उसने कहा सर अच्छा अच्छा, फिर मैंने कहा इनकी परसेंटेज निकाल लेते हैं, परसेंटेज ऐड हो सकती है। अच्छा अच्छा, उसने कहा चलो कर लें सर। मैंने क्या किया, मैं इधर परसेंटेज की कर लेता हूँ कैलकुलेशन, परसेंटेज uncertainty, ठीक है, फॉर वोल्टेज, ठीक है। तो उसके लिए फार्मूला में पता है, least count divided by the value multiply by hundred percent. The answer is I think six percent, sorry two percent है इसका आंसर। इसका आंसर है जी टू परसेंट। ये आप कैलकुलेटर पे करेंगे इजीली आ जाएगा, तो मैं भी कर लेता लेकिन वो फिर लेक्चर बहुत लेंथी हो जाएगा। Percentage percentage आगे uncertainty for current zero point zero five divided by zero point eight four into hundred, the answer will be six percent. मैंने कहा अब क्या हुआ, अब उसने कहा सर इन दोनों को ऐड कर दें। मैंने कहा लो जी ऐड कर दिया, two and eight, two and six, eight percent. उसने कहा सर असल में इन दोनों के मिलावट से जो चीज़ बनी है ना, उस मिलावट के अंदर इतने परसेंट ये मिलावट है, यानी कि इतने परसेंट उनकी मिलावट के अंदर जो घपला हुआ था वो उसकी टोटल वैल्यू में इतने परसेंट घपला है। मैंने कहा टोटल वैल्यू तो सिक्स पॉइंट वन नाइन है। उसने कहा सर लिखे तो सही। मैंने कहा आर की वैल्यू है सर सिक्स पॉइंट वन नाइन। उसने कहा सर इसके अंदर आप लिखेंगे प्लस माइनस कितने परसेंट, इसी वैल्यू का आठ परसेंट क्या है इसके अंदर मिलावट। मैंने कहा आठ परसेंट कैसे निकालते हैं? उसने कहा सर ये मैथ है, ये सिंपल सी मैथ है, आपने इसके लिए क्या करना है, जो भी परसेंटेज होती है, यानी कि इसको मैं इधर लिख देता हूँ percentage is equal to obtained value divided by total value multiply by hundred. तो इधर आठ है, इधर ऑब्टेन्ड वैल्यू हमने निकालनी है, टोटल वैल्यू में पता पता है कितनी है, वो one six point one nine है इंटू हंड्रेड। जब आप इस ऑब्टेन्ड वैल्यू को देखेंगे तो वो आंसर बन जाएगा आपके पास Zero point five, क्या आंसर बनेगा? ज़ीरो पॉइंट फाइव। इसका मतलब है इसका आंसर है जी ज़ीरो पॉइंट फाइव ओहम। अगर आपने मैथ जस्ट वैल्यू लेनी है तो फिर आप लिख लें, नहीं तो आप देख लें जो उनसा भी है। तो इसका मतलब है जो final result है वो ये है जी six point one nine plus minus, अब आठ परसेंट की जगह क्या आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो उसने कहा सर अब हमने फाइनल जो वैल्यू देखनी है इसकी रेंज क्या बनेगी, वो बनेगी फाइव पॉइंट, आप इसमें से ये वैल्यू निकाल दें तो आएगा सिक्स नाइन से लेकर, ये माइनस नहीं है ये रेंज है, इधर से लेकर कहाँ तक आप इसमें ऐड कर दें, ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स नाइन। तो इस रेंज के अंदर आपके इस टोटल वैल्यू की रेजिस्टेंस होगी, कम से कम इतनी हो सकती है एंड can never exceed, ये वैल्यू से एक्सीड नहीं करेगी। इसके दरमियान में कुछ भी वैल्यू हो सकती है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है कि क्या वैल्यू हो सकती है, समझ आ रही? हाँ, अगर आपके पास डिवाइस बहुत अच्छी होती और ये एरर आता वन परसेंट, कितना आता वन परसेंट, तो हम वन परसेंट के लिहाज से कर लेते हैं। Let's suppose हम कहते हैं कि भाई एरर आ रहा है जी वन परसेंट, अब मैं क्या करता, इस वैल्यू को देखना, अब इसकी जगह आ जाएगा वन। अब ज़रा देखें तो मैं अब वैल्यू निकाल के देखता हूँ तो क्या आता है, one divided by hundred and the multiply is six point one nine, answer is zero point zero six one nine, zero point zero six one nine, this is the answer. अब क्या होगा कि इसकी जगह पर ये आ जाएगा zero point zero six one nine. अब क्या होगा, अब आप देखना जो नई रेंज बनेगी वो मैं इधर नीचे लिखता हूँ, वो देखना और इसमें देखना। इसका मतलब है कि आपकी डिवाइस थोड़ी सी इंपॉर्टेंस तो रखती है आपकी वैल्यू को एक्यूरेट करने में। अब देखें six point one nine minus answer, ये answer is six point one two यानी कि वन थ्री, इसे राउंड ऑफ कर लेते हैं, सिक्स पॉइंट वन थ्री से लेकर कहाँ तक, अब आप क्या करेंगे six point one nine plus आप करेंगे zero point zero six one nine, the answer is six point two five, answer is six point two five. अब मुझे बताएं ये वाइड रेंज है या ये वाइड रेंज है, तो आप खुद देखेंगे ऊपर वाली वाइड रेंज है, यानी कि श्योरिटी के चांसेस बहुत कम है, बहुत लंबी रेंज आ रही है just because of these in uncertainties, इनकी वजह से। तो इनको जब मैंने इम्प्रूव किया, ये वन परसेंट कंसिडर किया, तो आप देखते हो रेंज बहुत कम होगी, तो इसका मतलब है आप आंसर इस रेंज के अंदर कहीं पे भी लाई कर सकता है। ये ओमेगा यूनिट है, आपको पता होंगे, ऑल दो हम आगे भी पढ़ेंगे नहीं, ठीक है। अब आ जाए थर्ड पार्ट सी पे। पार्ट सी करने के बाद एक एक्स्ट्रा आपको एग्जांपल करवाऊंगा जो बुक में नहीं है, वैसे एक्स्ट्रा समझने के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए, वो भी आप देखिएगा।
अच्छा जी, पार्ट सी है पावर फैक्टर। पार्ट सी का नाम बुक ने लिया पावर फैक्टर, ठीक है। अब ये पावर फैक्टर क्या है? वो कहता है कि अगर सर आपके पास कोई भी वेरिएबल है, वेरिएबल कहते हैं जो वैल्यू चेंज कर सकते हैं, उसकी कुछ ना कुछ पावर आ रही है, ठीक है। अगर पावर उसकी तीन है, चार है, पाँच है और उसमें जितने परसेंट उसमें वो परसेंटेज uncertainty है, तो उसकी पावर से आप उसे मल्टीप्लाई कर दें, जो आंसर होगा वो final result के आंसर में उतने परसेंट uncertainty होगी। सिंपल सी एग्जांपल है, मैं आपको करके दिखाता हूँ। हमें एक वैल्यू दी गई है जिसमें हमें कहा गया है कि आपने वॉल्यूम कैलकुलेट करना है सफेयर का, और उसका formula four by three pi r cube, और हमें पता है कि इसको कैलकुलेट करने के लिए हमें जस्ट are चाहिए, तो इसका मतलब है कि we just depend upon, यानी कि we function है किसका, आर का, आर पे डिपेंड कर रहा है, और आर की value two point I think two five two point two five value है, और जिससे मेजर किया जिस बंदे ने, उसने कहा सर इसमें zero point zero one centimetre is the absolute uncertainty या लीस्ट काउंट। अब आपने देखना है ये इसमें कितने परसेंट है। अब उसके लिए हमें पता है, अब परसेंटेज परसेंटेज uncertainty के लिए हमें पता है कि मैं क्या करूँगा, मैं इसके लीस्ट काउंट को इसके ऊपर रखूँगा, divide by two point two five करूँगा और मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर दूँगा, ये answer will be zero point four percent. अब उसने कहा सर ये कितनी बार यूज़ होना है, मैंने कहा फार्मूले को देखे तो तीन बार यूज़ होना है, क्योंकि इसकी पावर थ्री टाइम्स है, फाइव टाइम्स होती है तो पाँच बार यूज़ होता, लेकिन ये तीन बार यूज़ होना है। तो उसने कहा सर इस final result में, यानी कि जो फाइनल uncertainty आएगी, final percentage uncertainty in result, वो कितनी होगी, इसकी पावर का मल्टीपल। अब इसकी एक वैल्यू इतनी है तो पावर का मल्टीपल कितना है, तीन की पावर है तो कितनी आ जाएगी, वन पॉइंट टू परसेंट। इसका मतलब है कि one point two percent final result. Final result क्या है, वॉल्यूम उसमें होगी। पहले तो हम वॉल्यूम कैलकुलेट कर लेते हैं। वॉल्यूम के लिए फार्मूला पुट करेंगे four by three into three point one four into two point two five का क्यूब, और आंसर आप कैलकुलेटर पे इसकी मैथमेटिक्स लगाएंगे, आंसर आ रहा है जी forty seven point six eight nine, forty seven point six eight nine. और आपको पता है चूँकि इसके यूनिट सेंटीमीटर थे, हमने पीछे भी पढ़ा हुआ है, तो पावर है तो ये क्यूब आ जाएगा और होल के ऊपर आ जाएगा, यानी कि सेंटीमीटर क्यूब। अब हमें सिग्निफिकेंट फिगर से याद आया कि सर इसके पास तीन है, तो मैंने कहा जाहिर सी बात है final result को भी देखना, तो final result के पास तीन करेंगे। तीन करने के लिए हम दो को उड़ाएंगे, फिर हम देखेंगे कि अगला पाँच से उससे जो उसके जिसको पिछले को जितने को हम उड़ा रहे हैं वो पाँच से बड़ा, उसने कहा सर आठ, Eight is greater than five, then अगले में एक ऐड हो जाएगा तो ये कितनी हो जाएगी, फोर्टी सेवन सेंटीमीटर क्यूब। अच्छा, उसने कहा सर ये रिजल्ट ठीक नहीं है आपका, इसमें एरर है। मैंने कहा कितना? उसने कहा सर जो आपकी पावर फैक्टर से निकला है वो वन पॉइंट टू परसेंट, यानी कि अब हमारे पास जो वॉल्यूम का सही में रिजल्ट है वो फोर्टी सेवन पॉइंट सेंटीमीटर, इसको एक मिनट उठा देते हैं यूनिट को, इसके लिख देते हैं one point two percent error या uncertainty, ठीक है। अब ये वन पॉइंट टू परसेंट कैसे निकालना है, अभी आपको बताया कि one point two is equal to obtained value divided by total value multiply by hundred. तो ऑब्टेन वैल्यू जब आप निकाल, टोटल वैल्यू क्या होगी, ये वाली वैल्यू होगी आपकी। आप जब इसे निकालेंगे the answer will be zero point six zero point six centimetre, ठीक है। तो ये आपके पास, सॉरी सेंटीमीटर क्यूब, ये आपके पास आंसर है क्योंकि टोटल वॉल्यूम का जो यूनिट है वो सेंटीमीटर क्यूब है। तो ये आपके पास ऑब्टेन वैल्यू, आप इसे पुट करें, <coughs> sorry answer will be forty seven point plus minus, अब परसेंटेज की जगह क्या आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स और ये सेंटीमीटर क्यूब। अब आप इसको एक बार माइनस कर दें तो आप कहेंगे sir forty seven point one से लेकर इसको ऐड कर दें तो आ जाएगा forty eight point three centimetre cube. इसका मतलब है जो वॉल्यूम की रियल वैल्यू है वो ये नहीं है, वॉल्यूम की रियल वैल्यू इस रेंज में लाई करती है, मिनिमम एंड मैक्सिमम, ठीक है। अब इसी को यूज़ करते हुए मैं आपको प्रीवियस एग्जांपल को दोबारा करके दिखाता हूँ। <clears throat> जब आप नेक्स्ट चैप्टर्स में जाएंगे ना तो वहाँ पर आप एक ना नया फार्मूला पढ़ेंगे पावर का। वो पावर का फार्मूला है P is equal to I square R. अब आपको पता है कि इसके अंदर दो डिफरेंट क्वांटिटीज़ मल्टीप्लाई हो रही हैं, इनके प्रीवियस रूल भी लगेगा और इसमें एक वैल्यू का स्क्वायर भी है या पावर फैक्टर वाला रूल भी लगेगा। अब मैं कह देता हूँ कि जो आई है इसके अंदर है जी दो परसेंट एरर, ठीक है, टू परसेंट टू परसेंट यानी कि इसकी जो परसेंटेज uncertainty है, ठीक है, और आर के अंदर है जी तीन परसेंट। तो पी के अंदर कितना होगा, यानी कि पी का जो फाइनल आंसर है उसके साथ परसेंट प्लस माइनस कितने परसेंट होगा ये नहीं हमें पता, ठीक है। तो ये नहीं हमें पता, ये हम निकालते हैं। अब आप गौर करें कि पहले आप आई की पावर को लेंगे तो आई का जो टोटल सही में बनेगा वो कितना बनेगा, दो परसेंट मल्टीप्लाई बाई जो भी मैंने पीछे किया पावर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बनेगा, चार परसेंट, ठीक है। अब चूंकि आई और आर आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो आर की कितनी थी, तीन परसेंट, तो ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, मल्टीप्लाई। तो पावर में जो बनेगा वो कितना बनेगा, four into three into twelve percent. इसका मतलब है कि पावर का जो फाइनल आंसर है उसमें बारह परसेंट क्या होगी, uncertainty, ठीक है, समझ आ गया। अब आ जाएं हमारे पार्ट डी पे।
तो ये अक्सर एम सी क्यूज़ के तौर पे आपके बोर्ड में एम सी क्यूज़ आता है, क्योंकि चूँकि कैलकुलेशन है और इतनी बड़ी कैलकुलेशन होती नहीं है, कैलकुलेटर आप कर लेते हो, तो ये एम सी क्यूज़ के तौर पे आते हैं। या जस्ट जैसे अभी मैंने आपको सिंपल सा डेमो एम सी क्यूज़ करके दिखाया, डेमो एम सी क्यूज़, तो इस तरह का एम सी क्यूज़ आपके बोर्ड में आ जाता है, तो घबराना नहीं होता आपने, बस थोड़ा सा ठंडे दिमाग से ठंडा पानी पी के आपने सोच लेना होता है। चलो अब आ गया आपके पास, आ, आपको याद हो तो रैंडम एरर को रिजॉल्व करने का एक तरीका निकाला था, उसको बोला था मीन वैल्यू या एवरेज वैल्यू। वो क्या थी कि मल्टीपल measurements को लेके उन सबको जमा कर लेना है और वह टोटल वैल्यू पे डिवाइड कर देना है, तो वो एरर है। लेकिन अब इसके अंदर एक नई चीज़ है। अब देखो कि आपने क्या करना है, आपके पास उसने कहा कि हमने लेंथ की I think measurement की है स्क्रू गेज से, तो वो मेजरमेंट एम एम में है और कितनी आ रही है, वो आ रही है जी वन पॉइंट टू, यानी कि first attempt, second attempt, third, four, five and six, छः अटैम्प्ट्स लिए हैं भाई ने और उसके अंदर वैल्यू है। और ये वन पॉइंट टू टू, फिर उसके बाद one point two three, one point one nine, एक दो तीन चार चार, और उसके बाद वन पॉइंट टू टू और वन पॉइंट टू वन। तो आपने कहा था सर अगर मीन लेना है तो मीन के लिए आपने क्या जुगाड़ लगाया था कि आपने क्या करना है, इन सबको सम अप कर लेना है। मीन के लिए क्या होता है कि जितनी वैल्यू को सम अप किया उसको टोटल पे डिवाइड कर दें, the answer will be one point two one. तो ये हमारे पास final answer है, ठीक है। लेंथ है तो लेंथ का जो भी यूनिट है, स्क्रू गेज से किया तो वो एम एम में लगा दी उसने, वो उसके अंदर कोई घबराने वाली बात नहीं है, इतनी परेशानी वाली। तो अब हमने क्या देखना था, हमने देखना है कि ये आंसर तो गलत है। मैंने कहा क्यों यार ये आंसर क्यों गलत है? उसने कहा सर स्क्रू गेज से किया है तो इनके लीस्ट काउंट, अगर आप इन सब के लीस्ट काउंट्स को यानी कि एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटीज़ को जमा करें, इसमें से माइनस करें तो वो तो बड़ी अच्छी खासी वैल्यू माइनस हो जाएगी, तो ये तो आंसर बड़ा ख़राब हो जाएगा, तो इसका क्या हल निकाला जाए, यानी कि इन सब के zero point zero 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 point zero one जो हमारे पास वैल्यूज़ हैं उन सबको मतलब आप जो इनके लीस्ट काउंट उनको जमा करें और इस टोटल वैल्यू, तो आप देखेंगे वैल्यू बहुत कम हुई। तो उसने कहा सर इसके अंदर ना एक हम फार्मूला होता है, स्टैट में भी होता है, इसे बोलते हैं मीन डेविएशन, एक मेथड है, इसको इस्तेमाल करेंगे। मैंने कहा मीन डेविएशन क्या है? उसने कहा ये आपकी मीन वैल्यू, इससे कितनी वैल्यू डेविएट किया उनको उसको लिखो। मैंने कहा अच्छा मैं इधर ही लिख देता हूँ। आप देखें तो ये आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ये आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ये आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, उसके बाद आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, उसके बाद आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन और ये ज़ीरो, ठीक है। ये हमारे पास वैल्यूज़ आ जाएंगी, ये आगे भी आपके पास लिखी हुई हैं, आप बुक पे देख सकते हैं, ठीक है। तो अब क्या करना है, इनकी मीन डेविएशन वैल्यूज़ का आपने एवरेज निकालना है। उसके लिए आपको पता है, एवरेज आपको पता है zero point zero one plus zero point zero one plus zero point zero two plus zero point zero two plus zero point point zero one plus zero divided by six. तो ये answer will be zero point zero M M. कितना आंसर आ रहा है, zero point zero M M. इसका मतलब है कि ये आपकी रियल वैल्यू और ये आपकी एरर वाली वैल्यू, इसको आप इसमें से प्लस माइनस कर सकते हैं। तो मैंने कहा अच्छा, जब आप इसे प्लस माइनस करेंगे तो जो आपकी रिज़ल्ट होगा, ठीक है, कोई भी कैलकुलेशन है, लेंथ किया तो इधर हम लेंथ के लिहाज से करें तो यह देखा plus minus zero point zero one into M M. तो रेंज बना लें zero one point two zero से लेके वन पॉइंट टू टू के दरमियान में इसका आंसर हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारी क्या आ जाती है डी पार्ट के हमारी जो मीन वाली वैल्यू है, ठीक है। अब हमारे पास है जी एक लास्ट पार्ट, ये लास्ट पार्ट है जी, अगर आपके पास कोई टाइम मेजरमेंट वाला एक्सपेरिमेंट हो, उसके अंदर आपने क्या जुगाड़ लगाना है। तो इसके अंदर हम देख लेते हैं, देखें वो कहता है कि आपने एक स्टॉप वॉच ली, यानी कि इसको मैं लिख देता हूँ part A B C D E क्या लिखते हैं, ठीक है, टाइम मेजरिंग experiment, ठीक है। कहता है आपने कोई experiment किया, उसके अंदर आपने टाइम कैलकुलेट किया, जो उसका टाइम पीरियड वो था फिफ्टी फोर पॉइंट कितना है जी सिक्स, ठीक है, फिफ्टी फोर पॉइंट सिक्स। मैंने कहा ये सारी क्या? उसने कहा नहीं सर, आपके पास जो रेपिटेशंस थी वो थर्टी थी। तो मैंने कहा फिर टाइम पीरियड क्या निकलेगा, यानी कि आप इसे कैपिटल टी की बजाय आप टोटल टाइम कह लो, तो टाइम पीरियड क्या होगा, total time divided by repetitions. तो fifty four point six divided by thirty, the answer will be one point eight two. कितना आ रहा है जी, one point eight two second, this is the time period. तो मैंने कहा यार ये कुछ गड़बड़ हो रही है, आपकी वैल्यू बड़ी सही आ रही है, हो नहीं सकती। उसने कहा सर वो सही नहीं है, मैंने आपको लीस्ट काउंट नहीं बताया। मैंने कहा वो क्या है? उसने कहा वो सर एब्सोल्यूट uncertainty. मैं कहा अच्छा अच्छा अच्छा, वो लीस्ट काउंट जो आपने कहा था, मैंने कहा वो कितना है जी? उसने कहा सर ये आपके पास जो ये जो स्टॉप वॉच जो मैंने इनके डिवाइस यूज़ किया, इसका जो लीस्ट काउंट है वो है ज़ीरो पॉइंट वन। कितना है? Zero point one second. तो तो उसने कहा सर अब आप बताएं कि ये आंसर कितना डेविएट करेगा, यानी कि इसकी जो रियल वैल्यू की रेंज क्या बनेगी। मैंने कहा यार वो निकालनी पड़ेगी। अच्छा, उसने कहा हुआ क्या कि ये ज़ीरो पॉइंट वन है, टोटल हमारे पास जो आ रहा है ये इन सब की मेजरमेंट का आ रहा है। समझ आ रही बात कि टोटल सबकी मेजरमेंट का आ रहा है।
तो सबकी मेजरमेंट के अंदर इतना है, तो एक में कितना होगा? उसने कहा सर वो तो डिवीजन रूल है ना, तो वो क्या होगा, zero point one divided by thirty, the answer will be zero point zero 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 three, answer will be zero zero three second. अच्छा, तो अब final result जो होगा आपके पास उसके अंदर क्या होगा, उसने कहा सर जो मीन वैल्यू है प्लस माइनस आपका zero point zero zero three, तो इसको आप एक बार ऐड कर लें, इसको एक बार सब्सट्रैक्ट कर लें, तो इसको मैं कर लेता हूँ one point eight two minus zero point zero zero three, the answer will be one point eight seven. Answer आ रहा है जी one point eight one seven से लेकर किधर तक, one point eight two plus zero point zero zero three, one point eight two three. अब उसने कहा सर ये वैल्यू लिखने का ना कोई फ़ायदा नहीं है, जवाब नहीं बनता। मैं कहा वो क्यों? उसने कहा सर हमने ज़रा एक चीज़ को देखना है, वो एक चीज़ क्या है, वो हमारे पास इधर सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, तीन है, तो हम इसको सिग्निफिकेंट फिगर तक ले जाते हैं। तो जब मैं इसको लेके जाऊंगा तो ये भी वन पॉइंट एट टू आ जाएगा, ये भी, क्योंकि हम इस डिजिट तक नहीं जा सकते क्योंकि ये हमारी रेंज से बाहर हो गया ना ये वाले पॉइंट। अब ये वाले जो पॉइंट है ये रेंज से बाहर है वैल्यू जो है, ठीक है, तो इसलिए हम अगर इसको ओमिट करें तो ये टू हो जाएगा, इसको ओमिट करें वही वन पॉइंट एट टू हो जाएगा, तो इसलिए इसके अंदर हम रेंज ना ही बनाएं तो ठीक, ठीक है। अगर कुछ समझ आया तो भी अच्छी बात, नहीं समझ आया पूछें, कमेंट में पूछें, डाउट क्लियर करें, हम आपके लिए।